So I welcome you all to U I S. पहला लाइव सेशन है और इस पहले सेशन के अंदर we are going to discuss a very important topic जो कि ज्योग्राफी से रिलेटेड है और ये लास्ट फोर फाइव सिक्स डेज से काफ़ी न्यूज़ में भी है and that we call it as Noru भी कई जगह इस्तेमाल है, नोरू दो शब्द इसके लिए इस्तेमाल होते हैं। सो, इसमें जो हमें जानना है, जो इम्पोर्टेंट बन जाता है topic from exam point of view about the typhoon, typhoon या डिफरेंट uh, जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं उनका classification, location of Luzon, why we हम इसको क्यों, आखिर ये जो आपका चक्रवात है इसको क्यों एक प्रकार से आ, हम कह रहे हैं कि ये सुपर साई, साइक्लोन है, सुपर शब्द क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है। तो इन सारी बातों पर चर्चा करेंगे। हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि ये जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात या आप कह सकते हो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं, इसके अलग-अलग कैटेगरीज क्या है, अलग-अलग जो कैटेगरीज है उसका जो डिवीज़न किया जाता है उसका बेसिस क्या है। तो ये सारी बातों पर चर्चा करेंगे, एक-एक जो विषय है उस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले जो हमें जानना है, एक जो हमारे लिए महत्वपूर्ण बन जाता है या काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है, वो ये है कि आखिर इस चक्रवात की जो हम चर्चा कर रहे हैं, typhoon की जो हम बात कर रहे हैं, ये शब्द जो इस्तेमाल किया जा रहा है जिसे हम typhoon कहते हैं, ये किस इलाके में इसने हिट किया है, किस इलाके को इसने अफेक्ट किया है या किस इलाके को इसने बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट किया है। तो ये इलाका अगर आप देखो, इसे लुजोन आइलैंड बोलते हैं। ये ज्योग्राफी के लिए भी बहुत, भूगोल के कंटेक्स्ट में देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो आ, ये जो आइलैंड है, ये द्वीप है, इसे लुजोन या लुजोन शब्द इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये लुजोन आइलैंड हम इसे कहते हैं और यहाँ पे इसने जो ये चक्रवात है, इस चक्रवात ने हिट किया और काफ़ी डैमेज भी किया। तो पहली चीज़ तो ये ज्योग्राफी के कंटेक्स्ट में जानना है। अगर भूगोल की बात करें तो ये पूरा का पूरा इलाका है, ये आपका जैसे ये चीन है, इधर आप जाओगे तो ये थाईलैंड है, ये साउथ ईस्ट एशिया के पूरा का पूरा इलाका है। ये जो समुद्र है इसे साउथ चाइना सी भी हम कहते हैं, पूरा पैसिफिक जो प्रशांत महासागर है उसे हम कहते हैं, ये इसका वेस्टर्न इलाका है, ये इस पूरा रीजन में। तो इसने कि, किस इलाके पे हिट किया, इस इलाके पे इसने हिट किया। तो पहला ये विषय आपको जानना है, पहले जो पॉइंट है जो वो हमें जानना है कि आखिर ये जो super typhoon noru शब्द जिसके लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं, इसने किस इलाके को हिट किया। तो वो रीजन क्या है, लुजोन। किस देश का हिस्सा है, वो देश का नाम है फिलीपींस। कहाँ उसका लोकेशन है, प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशन के अंदर इसका लोकेशन है। सो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। दूसरी चीज़ है कि हम जो शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं typhoon, आखिर ये शब्द अगर आप देखो तो हम इस शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं typhoon, इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है, तो इस विषय पर भी हमें जो है जानकारी होनी चाहिए। अगर आप साइक्लोन की बात करें, ट्रॉपिकल साइक्लोन, ठीक है, ट्रॉपिकल साइक्लोन, तो यहाँ पे ये जब आप साइक्लोन की बात करते हैं, when you talk about the cyclone, तो साइक्लोन, आ, आ, ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन है, इसको, इसको डिस्ट्रीब्यूशन, ये किन किन जगहों पे ये ट्रॉपिकल साइक्लोन है उसको जानने के लिए हमें थोड़ा बेसिक कुछ बातों का ध्यान में रखना है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ से आपका जो ये पास होता है इसे हम इक्वेटर कहते हैं, ठीक है, जीरो डिग्री पे इसे हम इक्वेटर कहते हैं। इधर से जो है ये जो इलाका है इसे हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर शब्द इस्तेमाल करते हैं। यहाँ से जो इलाका यहाँ पास होता है इसे हम ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कहते हैं, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। ये बेसिक चीज़ है जो आपको पता होगी। और ये पूरा का पूरा रीजन है इसे हम ट्रॉपिक्स कहते हैं। इसके लिए जो शब्द हम इस्तेमाल करते हैं उसे हम ट्रॉपिक्स कहते हैं। तो इस पूरे इलाके में अगर आप सिर्फ इतना और इतना इलाका छोड़ दो, लगभग जीरो से फाइव डिग्री का इलाका अगर छोड़ दो, तो जहाँ पे साइक्लोन्स जो है वो नहीं बनते हैं। इसका रीज़न क्या है कि यहाँ पे एक फोर्स होता है जिसे कहते हैं कोरियोलिस फोर्स, वो आपका नहीं होता है। बाकी जो इलाके हैं वहाँ पे साइक्लोन आपके बन जाते हैं। तो ये जो ये साइक्लोन बनते हैं इस कंडीशन में, जो इस tropic of Cancer, tropic of Capricorn, इसके बीच में जो ये रीजन है वहाँ पे ये साइक्लोन बनते हैं। और ये जो साइक्लोन बनते हैं उन्हें ही हम ट्रॉपिकल साइक्लोन कहते हैं, जो इन कंडीशंस में बनते हैं। ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स है, मतलब कोई भी साइक्लोन इस कंडीशन में बनेगा तो उसके लिए जो हम शब्द इस्तेमाल करेंगे उसे ट्रॉपिकल साइक्लोन कहेंगे। और इसको बनने के लिए लगभग 27 डिग्री सेल्सियस का आपको जो तापमान है, टेम्परेचर की ज़रूरत है। और दूसरा जो है 27 डिग्री सेल्सियस के अलावा आपको जो ज़रूरत आपकी बनती है वो है मॉइस्चर, नमी और इन सब की जो सप्लाई है वो कंटिन्यूस बेसिस में होना चाहिए। ये भी एक विषय आपका बनता है। तो ये दो कंडीशंस ऐसी होती हैं, ये दो कंडीशंस ऐसी होती हैं जिस कंडीशन के बेसिस पे आपके ये साइक्लोन्स हैं वो साइक्लोन्स आपके बनते हैं। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि साइक्लोन्स बनने के लिए आखिर कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होती है, तो ये कंडीशन आपकी बनती है। तो इसके बियॉन्ड अगर मान लो इससे दूर कहीं सा अगर साइक्लोन बनते हैं, मान लो इधर साइक्लोन बनते हैं इस ऊपरी इलाके, मतलब ये जो इलाका है इस इलाके से सत्ताईस तेईस डिग्री से, अ, तेईस डिग्री और नॉर्थ और साउथ के बीच का जो ये रीजन है, ये इलाका है, इसके ऊपरी हिस्से में अगर साइक्लोन बनते हैं तो उन्हें हम टेम्परेट साइक्लोन भी उनके लिए इस्तेमाल हम कहते हैं, एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल आपका किया जाता है, ये ध्यान में रखिए।
अब अगर आप इस डायग्राम को देखो तो यहाँ पे हमने जिस विषय पर चर्चा की वो क्या है कि जो साइक्लोन है उसका वो कहाँ किस रीजन को हिट किया, उसने इस आइलैंड को हिट किया। लुजॉन जो रीजन है जो कि फिलीपीन देश का हिस्सा है, वहाँ पे इसने इस, इस साइक्लोन ने आपका, आपका हिट किया। अब इसमें एक जो बहुत महत्वपूर्ण विषय आ जाता है वो ये है कि हम typhoon शब्द का इस्तेमाल क्यों करते हैं। तो यहाँ पे आप बहुत सारे अलग-अलग शब्दों को सुनते हैं, जैसे आप हरिकेन्स को सुनते हैं, आप साइक्लोन्स के बारे में सुनते हैं, आप typhoon शब्द को सुनते हैं। अब ये बहुत एक मज़ेदार वाली बात है कि जो ये सारे के सारे ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं, मतलब ये चाहे आप हरिकेन बोलो, चाहे आप typhoon बोलो, चाहे आप, अ, साइक्लोन जनरली बोलो, ये सारे के सारे ही आपके उष्णकटिबंधीय चक्रवात या ट्रॉपिकल साइक्लोन की कैटेगरी के अंदर ही आते हैं। ठीक है, ये पॉइंट याद रखना है। तो ये जो चाहे typhoon, typhoon क्या है, वो भी ट्रॉपिकल साइक्लोन। तो अगर आपसे पूछे कि ट्रॉपिकल साइक्लोन के लिए किस कंडीशन की जरूरत है, तो वो वही 27 डिग्री सेल्सियस और मॉइस्चर की जरूरत है जिससे typhoon बनेगा। तो typhoon भी एक प्रकार का क्या है, चक्रवात है, जो इस रीजन में प्रशांत महासागर का जो वेस्टर्न इलाका है वहां पे जो चक्रवात आते हैं उन्हें typhoon बोलते हैं। यहाँ पे जो आता है उसे साइक्लोन बोलते हैं। और इस ये जो अटलांटिक ओशन है उसके इलाके में जो आते हैं और ईस्टर्न पैसिफिक ओशन, अमेरिका के जो कोस्टल इलाके वहाँ जो चक्रवात आते हैं उन्हें हरिकेन्स बोलते हैं। तो ये सारे एक प्रकार से क्या है, ये एक प्रकार से ट्रॉपिकल साइक्लोन या उष्णकटिबंधीय जो चक्रवात है उसे देखना। अब यहाँ पे एक टर्म और यूज है, एक और चीज जो इस्तेमाल की गई है वो है सुपर। अगर आप देखो तो ये शब्द इस्तेमाल है सुपर। तो ये सुपर शब्द क्यों इस्तेमाल है, इसके पीछे क्या कारण है? जैसे अगर आप देखो तो यहाँ से लेके ये अलग अलग ऐसे कैटेगरी बनी हुई, जैसे ये डिप्रेशन, डीप डिप्रेशन, मतलब ये एक कैटेगराइजेशन है। आप अगर पूरे उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं, इनको अगर आप विभाजित करोगे या डिवाइड करने की कोशिश करोगे कि इसे हम क्यों सुपर शब्द इस्तेमाल करें, तो ये डिपेंड किस पर करता है कि जो हवाएं हैं, विंड्स हैं, उनकी कितनी गति है, कितनी स्पीड है। अगर वो गति या जो स्पीड है वो दो हज़ार दो सौ बाईस किलोमीटर प्रति घंटा से ज़्यादा की होगी तो उसे सुपर शब्द इस्तेमाल करेंगे, जिसकी या अगर पॉसिबिलिटी है तो उसे सुपर कहेंगे। तो यहाँ पे जैसे मान लो अगर हवाओं की जो गति है, जब साइक्लोन आता है तो जो हवा की गति है तो अगर वो इक्यावन किलोमीटर से कम है तो उसे डिप्रेशन बोलेंगे, अगर बावन से इकसठ के बीच में है तो डीप डिप्रेशन बोलेंगे, अगर वो 62 से 87 के बीच में साइक्लोनिक स्टॉर्म बोलेंगे, 88 से 117 के बीच में सीवियर बोलेंगे, फिर एक सौ अठारह से 221 है वेरी सीवियर, और 221 से ऊपर है तो उसे सुपर साइक्लोन जो है उसके लिए शब्द हम इस्तेमाल करेंगे। तो अभी अगर आप देखो कि जो इस रीजन की इलाके, इस रीजन में, इस इलाके में जिसने हिट किया है वो सुपर है। इट मीन्स इसका मतलब यह हुआ कि जो सुपर है, ये सुपर जो साइक्लोन है, यही सुपर साइक्लोन में जो स्पीड है वो बहुत अभी कहा गया कि एक सौ पंचानवे है, बट वो 200 इसके बियॉन्ड भी जा सकती है, इसलिए सुपर शब्द का इस्तेमाल किया। और typhoon शब्द का इस्तेमाल क्यों किया? क्योंकि वो वेस्टर्न हिस्सा जो आपका प्रशांत महासागर का इस इलाके में है, उस इलाके में इसने हिट किया इसलिए जो वहाँ जो साइक्लोन बनते हैं उनको हम टाइफून्स बोलते हैं। तो ये दो चीज़ें आपके मन में पूरे तरीके से क्लियर होना चाहिए, ठीक है। आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा, ये दो पॉइंट। अब तीसरा एक और चर्चा का विषय बनता है कि किस प्रकार से नाम रखा जाता है। कई बार मैंने आपसे चर्चा की है, लेकिन यहाँ पे ये जो नाम रखने की प्रथा है वो किस प्रकार की होती है वो जानना है, ठीक है। ये स्पीड और ये सब बताया हुआ है इसमें, तो आप एक बार देख लेना। तो देखो नाम जो है, नाम किस तरीके से रखा जाता है। देखो नाम रखने के लिए क्या है कि जैसे जो एक, एक बड़ी संस्था है जो यूनाइटेड नेशन की स्पेशल एजेंसी के रूप में है, उसे हम बोलते हैं वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, डब्ल्यू एम ओ। अब ये जो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन शॉर्ट में जिसे हम डब्ल्यू एम ओ शब्द जिनके लिए इस्तेमाल करते हैं, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, तो ये जो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है डब्ल्यू एम ओ जिसे हम कहते हैं, ये वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की कई प्रकार की गाइडलाइंस है, ठीक है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की कई प्रकार की गाइडलाइंस है और वो गाइडलाइंस के माध्यम से ही इनका नाम रखा जाता है। और वो कैसे होता है? वो ऐसे होता है कि जहां भी ये चक्रवात आते हैं उन चक्रवात में जो मौसम विभाग हैं उनके, जैसे मान लो साइक्लोन, साइक्लोन कहाँ पे आते हैं? इंडियन ओशन, जो आपका हिंद महासागर का इलाका है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो देश अलग-अलग है उनके जो ये मौसम विभाग है देश के, वो एक रिप्रेजेंटेटिव के रूप में होता है, तो वो अलग-अलग नाम जो है वो आपका सबमिट करते हैं और उस बेसिस में सर्कुलेशन अल्फाबेटिकल ऑर्डर के बेसिस में नाम रखा जाता है। इवन क्या हुआ है कि अगर जैसे कुछ बात मैं आपको बता देता हूँ, टेक्निकल है, तो यहाँ पे एक शब्द अगर आप देखो तो एक स्ट्रिक्ट प्रोसीजर इसमें फॉलो आपका किया जाता है। तो इसमें क्या है कि कई प्रकार की इन्होंने रीजनल कमिटीज़ बना रखी हैं, मतलब आप मानो कि समितियां बना रखी हैं, और उन समितियों की अगर आप बात करो तो जैसे मान लो ई एस सी ए पी, ठीक है, जो आपका एशिया पैसिफिक रीजन से रिलेटेड है, वहाँ पे एक समिति बना रखी है, है ना, जिसे हम typhoon कमेटी ऐसा बोलते हैं। एक आपकी जो है आपकी बना रखी है, एक है W M O E S C A P, यहाँ पे एक बना रखी है जिसको आप कहते हैं वो panel on, panel on tropical cyclone, ये शब्द हम, शब्द हम इस्तेमाल करते हैं। इसी तरीके से R A one tropical cyclone समिति एक है, कमेटी है ना। फिर इसी तरीके से रीजनल एक और बना रखी है R A four tropical cyclone समिति बना रखी है। फिर R A five tropical cyclone समिति बना रखी है। ऐसे करके इन्होंने पांच ऐसी बन, समितियां बड़ी बड़ी बना रखी हैं। अब इनका काम क्या होता है कि जो ये ट्रॉपिकल साइक्लोन समितियां हैं वो नाम आपका रखती, आप देती हैं, और जब भी नाम आपका जैसे इवन आज से छः साल बाद कौन सा साइक्लोन आएगा वो तक नाम डिसाइडेड है, नाम सबमिट कर दिया गया, जैसे जैसे नाम साइक्लोन आएंगे वैसे वैसे नाम उनका इस्तेमाल होता रहता है। तो ये रहता है कि किसी पर्सन के नाम पे नाम नहीं रखा जाता। तो ये जो नोरू शब्द है वो भी एक प्रकार से जो नाम रखा गया है वो इसी प्रोसीजर के माध्यम से, इसी, इसी तरीके का आ, को अपनाते हुए जो नाम है वो आपका रखा गया। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि आखिर जो नाम है वो कैसे रखे जाते हैं। तो हमने जिन जिन बातों पर चर्चा की, पहला मैंने आपको बताया कि जो साइक्लोन है वो typhoon है, क्यों नाम typhoon शब्द इस्तेमाल किया गया, सुपर शब्द क्यों इस्तेमाल किया गया, नोरू क्यों रखा गया, ये सब बात पर हमने चर्चा की। इसमें एक और विषय आता है कि साइक्लोन बनते कैसे, वो एक अलग विषय है। जब आ, ऐसा कोई भी विषय आएगा तो उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें। U I S, U I S के अंदर हम लोग बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी डिस्कस करेंगे, मैं आपसे डिस्कशन करूंगा, जैसे आपको किस तरीके से किताबें पढ़नी चाहिए, किस तरीके से जो आपको उत्तर लेखन, अपना जो उत्तर है कैसे लिखना चाहिए, क्या क्या ध्यान में रखना चाहिए प्रिपरेशन के दौरान, हर आस्पेक्ट पर हर चीज़ पर चर्चा होगी। तो एक फॉर्मल क्लास तो है ही, बट एक इनफॉर्मल हम रिश्ता भी बनाने की जो है वो कोशिश करेंगे। तो ये चीज़ है, ठीक है। तो Unacademy में अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आप Unacademy में मुझसे जुड़ सकते हो। करंट अफेयर्स का जो कोर्स है, इस साल का भी अगर आपने पेपर देखा होगा तो बहुत सारे प्रश्न आते हैं, ये मेरे बारे में आप देख सकते हो, आप इसको रीड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आ, कोड आ, जो अक्टूबर का कोर्स ऑलरेडी हो चुका है तो कोड यूज़ कर लो S P L I V. Unacademy में जाओ, Unacademy dot com, U P S C C S C और कोड डाल S P L I join कर लो, इस पर पैसा रिड्यूस हो जाएगा। और इसमें आप सिर्फ मेरा ही कोर्स नहीं, साल डेढ़ साल के लिए आपकी चाहे पॉलिटी हो, हिस्ट्री हो, इकोनॉमी हो, जितने सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने सब कुछ इसके साथ आपको फ्री मिलेंगे। तो वो भी आप साथ में देख पाओगे, अपनी पूरी प्रिपरेशन देख अच्छे कर सकते हो। लाइव क्लासेस आपकी जो है वो आपकी कंटिन्यूसली चलती रहेंगी, जितनी बार चाहो उतनी बार रिकॉर्डेड क्लासेस देख सकते हो। तो ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, टॉप एजुकेटर से पढ़ो घर बैठे और अपनी प्रिपरेशन को अच्छा करो, ठीक है। तो ये ऑफर तीस तक है, उसको भी आप फ़ायदा उठा सकते हो। तो आ, आ, मैं आशा करता हूँ कि ये जो पूरा का पूरा सेशन है वो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। आप ज़रूर से सेशन को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें u ias को, और अपने जो मित्रगण हैं उनसे भी शेयर करें। आ, प्रयास रहेगा कि इस चैनल के माध्यम से आप तक एक अच्छा जो कंटेंट है, क्वालिटी कंटेंट है, वो रीच करे, जो कि पूरा एम है, पूरी टीम का भी यही एम है u ias के माध्यम से। तो धन्यवाद, धन्यवाद।